लक्ष्मणगढ़ शहर के जवाहर नेहरू स्टेडियम भाजपा द्वारा सोमवार को विशाल किसान सम्मेलन का आयोजन किया गया। आयोजित सम्मेलन में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया, उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौर और पूर्व भाजपा प्रदेश अध्यक्ष अरुण चतुर्वेदी सहित भाजपा के प्रदेश स्तरीय एवं शेखावटी के दिग्गज नेता शामिल हुए। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पुनिया ने रैली में पहुँचने पर माला पहनाकर समर्थकों ने जोरदार स्वागत किया, जिसके बाद मंच पर उपस्थित भाजपा नेताओं द्वारा किसान सम्मेलन को संबोधित किया गया। इस मौके पर सतीश पुनिया ने किसानों को संबोधित करते हुए कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि इस बार बाजरा 8000 करोड़ मैट्रिक टन होगा। यदि समय पर खरीद नहीं हुई तो इस बार 3300 करोड़ रुपए का नुकसान होगा। ऐसे में पार्टी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को चेतावनी देने आई है कि या तो समय पर बाजरा खरीद ले, वरना लक्ष्मणगढ़ की रैली में यही कह रही है कि कांग्रेस राजस्थान से बिना भाव ही चली जाएगी। उन्होंने कहा कि प्रदेश में 60 लाख किसानों का एक लाख बीस हजार करोड़ रुपए का कर्ज बाकी है। पुनिया ने यह भी कहा कि राजस्थान में कोई भी परीक्षा ऐसी नहीं हुई है जिसमें नकल नहीं हुई हो। राजस्थान में किसान आत्महत्या कर रहे हैं, जो वीडियो बनाकर यहां तक बताते हैं कि उनकी इस हालत का जिम्मेदार मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ही है।
modi अमेरिका के अंदर जाते हैं तो अमेरिका।
आज दो प्रमुख मांगे थी। राजस्थान में हिंदुस्तान का सर्वाधिक बाजरा होता है और उसकी न्यूनतम समर्थन मूल्य की खरीद की मांग है, जो राजस्थान की सरकार ने अभी तक व्यवस्था नहीं करी है। पड़ोसी राज्यों में खरीद भी हो गई और उसके भाव के अंतर की भुगतान भी वहाँ की राज्य सरकार करती है। तो पहला इस क्षेत्र में, क्योंकि ये जो पूरा क्षेत्र है शेखावाटी का, जहाँ बाजरे का सर्वाधिक प्रोडक्शन होता है, उत्पादन होता है, और इसलिए ये प्रमुख मांग थी। दूसरी बड़ी मांग है जिसमें किसान कर्जा माफी का वायदा खुद राहुल गांधी जी ने किया था, अशोक गहलोत जी ने किया था, कांग्रेस के जन घोषणा पत्र में है। ऐसे तमाम 60 लाख किसान हैं जो कर्जा माफी का इंतजार कर रहे हैं। आज यही बातें थी, लेकिन जो चार साल में विरासत में जो राजस्थान मिला है वो अपराधों का राजस्थान है, जिसमें आठ लाख मुकदमे हैं, प्रतिदिन सत्रह बलात्कार हैं, सात हत्याएं हैं, हर बारह किलोमीटर पे कोई न कोई अफसर ट्रैप होता है। राजस्थान की कुल मिलाकर जो बेरोजगारी है वो बत्तीस प्रतिशत है। मुझे लगता है कि इस तरीके के विरासत के राजस्थान में कांग्रेस के अब विदाई का वक्त आ गया है।
सर अशोक गहलोत साहब ने आज।
कांग्रेस में।